नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका my kisan dost चैनल पर। मेरा नाम है यश जाट और दोस्तों इस वीडियो के पार्ट फर्स्ट में हमने आपको t k agro industries जो कि Indore Madhya Pradesh में मौजूद है वहां की विजिट करवाई थी। दोस्तों इस फैक्ट्री के अंदर आपको काफ़ी सारे आधुनिक कृषि यंत्र एक ही छत के नीचे काफ़ी कम कीमत पर उपलब्ध हो जाते हैं। तो उस फैक्ट्री की विजिट करवाई थी। साथ ही मैंने आपको ये बताया था कि यहाँ के जो सबसे ज़्यादा फेमस है वो है मिट्टी पलटाने वाले हल, यानी कि यहाँ के जो प्लो है, रिवर्सिबल प्लो है, वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। यहाँ पर किसान भाइयों की सुविधा अनुसार कई तरीके के प्लो बनाए जाते हैं। साथ ही ट्रैक्टरों के अनुसार, ट्रैक्टरों के टायर के अनुसार, अलग-अलग जगह की मिट्टी के अनुसार यहाँ पर प्लो तैयार किए जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम यहाँ के जो फेमस प्लो है उनकी जानकारी आपको देंगे। और जिन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे छोटा सा निवेदन है कि वो इस वीडियो के नीचे आए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दे, बगल में आई घंटी को दबा दे, ताकि आपको खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी जानकारियाँ समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो चलिए दोस्तों, हम यहाँ के जो ओनर है उनसे जानते हैं कि उनके पास जो प्लो है उनकी क्या विशेषता है और किस किस तरह के प्लो ये बनाते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
जी, ये वाला हमारा जो है एस मॉडल प्लाऊ है, इसे हम एस मॉडल प्लाऊ बोलते हैं।
जी।
इसके शावल्स और इसकी ब्लेड ये E N forty five material की हम बनाते हैं। ये हाइड्रोलिक पैटर्न में है, जिस तरीके से आप देख सकते हैं। अभी इसमें पंप नहीं लगा हुआ है, इसमें यहाँ पर इस तरीके से पंप लगता है और वो फिर उसके बाद में ट्रैक्टर से जॉइंट होता है। मोल्ड बोल्ट पैटर्न है ये, फोल्ड करा हुआ। इसे एस मॉडल, इसके जो चेचिस है इसकी वजह से इसे एस मॉडल बोलते हैं। इसका चेचिस ऐसा घुमा हुआ है। ओके,
किस प्रकार के किसान भाइयों को ये खरीदना चाहिए सर?
ये ये वाला तो एक कॉमन पैटर्न है जो हर प्लेटफॉर्म पे चलता है।
जी।
आ, ये वेल्डिंग वाला पैटर्न है मोस्टली, ये फोल्डिंग पैटर्न नहीं है, ये पूरा वेल्डिंग में बना हुआ है और सिंगल पीस टाइप में बना हुआ है ये वाला पैटर्न।
जी।
तो इसे कोई भी टाइप का किसान खरीद सकता है।
जी।
और तेरह, चौदह और सोलह और अट्ठारह इन टायर में ये उपलब्ध है।
इन टायरों में की साइज़ में चल जाएगा।
हाँ, ये वाला प्लाऊ जो है इसे हम सम्राट मॉडल बोलते हैं। इसकी विशेषता ये है, एक तो इसमें भी E N forty five material के जो है शावल्स और ब्लेड लगे हुए हैं। उसके साथ में ये जैसे आप देख सकते हैं कि ये पूरा फोल्डिंग पैटर्न है। ये फोल्डिंग पैटर्न है, जैसे ये दो बोल्ट खोल के इसकी ये वाली टाइन्स ऊपर की अलग हो जाएगी, फिर ये वाले दो बोल्ट खोल के इसकी नीचे वाली टाइन्स भी अलग हो जाएगी।
जी।
एक तो इसमें विशेषता ये है, और दूसरी इसमें विशेषता मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब प्लाऊ चलता है खेत में तो हमको पता नहीं है कि खेत के अंदर क्या है, कितना बड़ी चट्टान है कई जगह, या कई जगह बहुत मोटी और मजबूत जड़ें हैं, जिसकी वजह से वो बहुत सी बार तो ट्रैक्टर ट्रैक्टर के जो चेचिस है उसको भी बाहर कर देता है।
जी। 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 जी।
तो इसमें हमने ये सिस्टम लगाया है इसमें ये वाले बोल्ट का, कि जिसमें ज़्यादा लोड आने से इस टाइन्स पे ये वाला बोल्ट टूट जाएगा, ये वाला बोल्ट मजबूत बोल्ट है और इस बोल्ट ये वाला बोल्ट टूट जाएगा, जिसकी वजह से ये वाली टाइन्स आपकी फ्री हो जाएगी और इस
किसी भी प्रकार का बैंड वगैरह इसमें नहीं आएगा।
किसी भी तक ब्रांड नहीं आएगा और कुछ भी इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये वाली टाइन्स आपकी फ्री होने से ये प्लाऊ पर लोड नहीं आएगा और उसी वक्त आपको पता चल जाएगा कि हाँ कि यहाँ पर ज़मीन में कुछ था जिसकी वजह से ये बोल्ट टूट गया और आप इसे चेंज कर सकते हैं।
जी।
जी, ये वाला जो है ये महराज मॉडल प्लाऊ है। इसकी विशेषता भी यही है कि ये चार बोल्ट खोल के इसकी ये टाइन्स अलग हो जाती है। ये चार बोल्ट जो आपको दिख रहे हैं, एक दो तीन चार, ये चार बोल्ट आप खोलेंगे इसकी टाइन्स अलग हो जाएगी। तो इसमें फुल रिपेयर के चांसेस रहते हैं। कभी भी फ्यूचर में कुछ भी चीज़ ख़राब होती है तो मेन फोकस इसका अपना चेचिस पे रहता है कि चेचिस ख़राब नहीं हो, क्योंकि एक बार इसका अगर चेचिस का अलाइनमेंट बिगड़ जाता है तो पूरा प्लाऊ ख़राब हो जाता है। फिर आप उसमें जितनी भी रिपेयरिंग करा ले या वेल्डिंग करा ले वो सही नहीं हो पाता है। तो इसीलिए उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये वाला मॉडल बनाया है। और ये एक सिंगल शाफ्ट में बना हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये शाफ्ट ये यहाँ तक जा रही है आगे तक, सिंगल शाफ्ट में बना हुआ है। इसका जो चेचिस है वो काफ़ी पावरफुल है,
मतलब आसानी से ये ख़राब नहीं होता, टूटती टूट नहीं होती इसमें।
आसानी से ख़राब नहीं होता है।
जी।
और ये भी तीनों टायर में अपने वैसे में उपलब्ध है, तेरह, चौदह और सोलह के। ये वाला गुजरात पैटर्न मॉडल है, जैसा कि गुजरात पैटर्न के जो आते हैं, जो दूसरी कंपनियां भी बना रही है, इसकी काफ़ी डिमांड आई थी इस मॉडल की हमारे पास में, तो हमने इसको ही मैन्युफैक्चरिंग करा है। और जो गुजरात पैटर्न आता है उससे टू टाइम्स मोर इसमें स्ट्रेंथ हमने डाली है, क्योंकि हमने इसको पूरा E N forty five material के ब्लेड और शावल से बनाया है, जो कि आपको गुजरात पैटर्न में नहीं मिलेगा। इसका वेट भी उससे ज़्यादा आता है। और आप देख सकते हैं कि इसमें जो हमने ये शाफ्ट लगाई है ये फुल मेटल की लगाई है, ये ये पाइप नहीं है। ये जो आप देख सकते हैं ये ठोस लोहा है, ये पाइप नहीं है, जो कि जो गुजरात पैटर्न में ये पाइप आता है। ये इसकी गहराई तेरह इंची तक जाती है और ये करीबन आप इसकी जो चौड़ाई है दोनों प्लाव के मिला के इसकी तीस इंची की चौड़ाई जाती है।
अच्छा। और सर इसका वज़न कितना होगा?
इसका वज़न है आपका तेरह के टायर में इसका वज़न आता है चार सौ बीस किलो, सोलह के टायर में आता है चार सौ अस्सी किलो और सॉरी चौदह के टायर में आता है चार सौ अस्सी किलो और सोलह के टायर में आता है पाँच सौ किलो।
जी। जी।
तो इसकी एक अनुमानित कीमत आप मान के चलिए पचपन हज़ार का, अट्ठावन हज़ार का और बासठ हज़ार का, ये ऐसे टायर के साइज़ के हिसाब से। तो अब ये वाला जो आप मॉडल देख रहे हैं इसका नाम है अखंड मॉडल। ये ये जैसा कि आप देख सकते हैं ये पूरी तरीके से फोल्डिंग मॉडल है।
ये इसके ये चार बोल्ट आप खोलेंगे तो इसकी टाइन से अलग हो जाएगी, ऊपर की टाइन्स अलग हो जाएगी, नीचे की उसी प्रकार से नीचे की टाइन्स भी अलग हो जाएगी, इसकी जो पास है वो भी खुल जाएगी और सब्बल भी खुल जाएगी। तो इसमें रिपेयरिंग के 100% चांसेस होने के साथ साथ इसमें ये एक और विशेषता ये है कि ये सिंगल चेचिस में बना हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये पूरा सिंगल चेचिस में बना हुआ है, इसीलिए इसका नाम अखंड दिया हुआ है। अखंड मॉडल इसका नाम यहीं से रखा गया है। और इसकी मजबूती दूसरे प्लावों से पाँच गुना ज़्यादा हो जाती है स्ट्रेंथ में अगर अपन बात करें तो। और उसी प्रकार से इसमें भी ई एन फोर्टी फाइव के ब्लेड्स और ई एन फोर्टी फाइव की शावल्स है। और ये है रिवर्सिबल प्लाऊ आपका छोटे ट्रैक्टर का, कुबोटो युवराज मॉडल ट्रैक्टर जो आता है उसमें, और अन्य जो 10 इंची और 8 इंची के टायर में जो यूज़ होते हैं, ये आप देख सकते हैं कि इसकी भी शावल और blade E N forty five material की है। और छोटे ट्रैक्टर की बात करें तो छोटे ट्रैक्टर में हम छोटा पुलाव, मिनी पुलाव, जैसे ये बड़े ट्रैक्टर के लिए है पुलाव, ये वाला पुलाव बड़े ट्रैक्टर के लिए है, और ये छोटे ट्रैक्टर का जो युवराज मॉडल, कुबोटो मॉडल, जो छोटा ट्रैक्टर जो आता है जिसे गार्डन ट्रैक्टर भी कहा जाता है, उसके लिए ये छोटा मिनी पुलाव है। और ये उसका reversible plough, fast reverse system है। ये वाला जो मॉडल है इसे हम महराज मॉडल बोलते हैं। थ्री बॉटम में है ये, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसे हमने लैमकन पैटर्न को ध्यान में रखते हुए इस मॉडल को डिज़ाइन किया हुआ है। ये जैसे आप देख सकते हैं कि इसके ये दो बोल्ट खोलने से ये वाले टाइन्स को हम अलग कर देंगे, वो दो बोल्ट खोलने से वो वाली टाइन्स को हम अलग कर देंगे। वैसे ही ये सारी टाइन से अलग हो सकती है, फुल फोल्डिंग मॉडल है। और दूसरा ये आपकी इसकी चेचिस आप देख सकते हैं जो कि सिंगल शाफ्ट में बनी हुई है, सॉलिड है और सिंगल शाफ्ट में बनी हुई है, तो ये इसकी खासियत है। ये थ्री बॉटम में है और ये करीबन 50 एच पी तक के ट्रैक्टर्स इसको आराम से चला सकते हैं।
और यहाँ पर मुझे सबसे बेस्ट जो प्लॉट देखने को मिला है वो ये वाला है। ये वैसे एस मॉडल में है और इसमें हाइड्रोलिक पंप का यूज़ नहीं किया गया है। आप सिंपल इसे ऐसे खींचेंगे तो ये पूरी तरीके से घूम जाएगा और वापस फिट हो जाएगा। अभी ये इसी तरीके से फिट हुआ, लेकिन जब भी आप इसको खेतों में यूज़ करते हैं तो ये पूरा ही पलटी होकर लग जाता है। तो इसमें आपका हाइड्रोलिक जो खर्चा है वो बच जाता है, साथ ही मजबूती आपको मिलती है और बड़ी ही आसानी से ऑपरेट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा सिस्टम है। यदि हम हाइड्रोलिक यूज़ नहीं है जिन ट्रैक्टरों में हम लगाते हैं तो लगभग दस बारह हज़ार रुपये का खर्चा वो हमारा एक्स्ट्रा हो जाता है, तो वो खर्चा भी बचता है। और यहाँ इसकी कीमत की बात करूँ, यदि हम दूसरी तरफ मैंने काफ़ी जांच की तो वहाँ पर कीमत हम देखते हैं तो लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये का आता है, लेकिन यहाँ लगभग ये आपको तोल पर मिलेगा तो अनुमानित चालीस हज़ार के लगभग ये आपको मिल जाएगा। तो यानी कि चालीस हज़ार में आपको प्लो हो जाता है। ऐसे दो प्लो आप अस्सी हज़ार में हो जाते हैं, जबकि एक सिंगल प्लो लेते हैं तब भी आपका सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये बन जाते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अन्य किसान भाई तक शेयर करिएगा और t k agro industries के बारे में और अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, यहाँ पर विजिट कर सकते हैं और यहाँ सभी प्रकार के जो यंत्र है वो देख सकते हैं। जल्दी मुलाकात करेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।